बिसमिल्ला रुर्मान रुर्हीम, असलाम अलेकुम सूडन्स आज की इस कलास में हम लोग डिसकस करेंगे कि वट इस पॉइंटिंग डिवाइस एन्ड डिर आज डिफरंट टाइपस ओफ पॉइंटिंग डिवाइस तो अब हम सबसे पहले Pointing Device को डिसकस करते हैं तो Pointing Device Student क्या होती है ऐसी Input Device जो आपके Computer Screen पे Pointer की Position को Control करने के लिए इस्तमाल करते हैं अब यहां पे मैंने एक Word यूज किया कि What? Pointer अब यहां पे जो Pointer Word है Student Pointer एक छोटा सा Symbol होता है जो आपकी स्क्रीन पे अपीर होता है तो जैसे के जैसे यह मैं मूव कर रहा हूँ अब यह क्या है यहां पे प्रॉपर जो है वो करसर आपको नदर नहीं आ रहा बट आप अपने Computer के स्क्रीन पे देखेंगे तो एक White Color का एक Arrow का निशान नजर आएगा वो हमारे पास क्या है वो Pointer है ठीक है जी अब Pointing Devices के इस्तमालात क्या है अब हम उसको डिसकस करते है Pointing Devices जो है इसको हम किसी भी Text को Graphics या किसी भी Object को Select करने के लिए इस्तमाल करते हैं जैसे कि आप किसी File को Open करते हैं आप उसको पर माउस का सर लाके डबल क्लिक कर देते हैं वो Open हो जाती है आप किसी Text को Select करना चाहते हैं तो वो भी आप माउस के जरीए Select कर सकते हैं या किसी Button के उपर Press करते हैं किसी Menu को Select करते हैं या किसी Icon Commands को Select करते हैं तो यह हमारे पास क्या है यह तमाम जो चीज़ें मैंने आप सर डिसक्स करें हैं यह Pointing Devices के जरी पॉस्टीबल है जी अब Pointing Devices की Different Types है जिसमें सबसे पहले Mouse फिर Trackball इसके लावा Pointing Stick है Touchpad, Touchscreen, Light Pen, Joystick, Graphic Tablet and Pen Base System तो आज के इस Lecture में हम लोग Mouse, Trackball और Touchpad के बारे में जो है वो डिसक्स करेंगे और बाकी जो हैं हमारे पास टाइपस यह हम Next Lecture में इन्शाला डिसक्स करेंगे जी तो सबसे पहले हमारे पास Mouse है तो Mouse की तरफ हम चलते हैं Mouse एक Most commonly use होने वाली Input Pointing Devices है जिसके बारे में आप सब लोग Aware हो चुके होंगे जी तो Mouse क्या है Mouse student एक Input जो हो डिवाइस होती है जो हमारे Computer Screen पे Cursor की Position को कंट्रोल करती है अब Mouse जो है यह हमारे पास एक Flat Surface के ओपर Move करता है बिल्कुल Flat Surface होता है उसको अपर जब हम Move करते होए Use करते हैं अब Mouse को Student Computer के साथ दो Method से दो Way से हम Connect कर सकते हैं अब इसमें सबसे पहला जो है वो हमारे पास Cable और दूसरा हमारे पास Wireless Connection है अब यह मैं जो नाम ले रहा हूं Wireless Connection और मैं नाम ले रहा हूं Cable अब यह भी मतलब दो Category में आ गए इसका मतलब Mouse जो है इसको डिस्कुस कर लेता हूं कि Types of Mouse क्या है हमारे पास एक Mechanical Type और एक Optical Type जो स्ट्रॉन रहा है Mechanical Type होती है इसमें एक Ball होती है जो कि Bottom पे होती है जो आम ट्रेडिशनल जो Mouse इसमाल हो रहे है इनकी Bottom पे एक Ball होती है अब यह Ball जैसे जैसे Move करेगी यह 4 Direction में Move कर सकती है Left, Right, Top, Bottom जैसे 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 जिस Direction में Ball मूव करेगी उस Direction में आपका Cursor Move करेगा इसका मतलब यह हुआ कि आप अपने Hand से इस Mouse को कंट्रोल कर रहे हो यानि कि वो Ball मूव कर रही है और उस तरहा Mouse का जो Cursor होगा वो भी उस Direction में Move करेगा जो Second Optical है इसमें Ball का Concept नहीं आया यह latest technology है तो इसमें क्या हुआ इसने Wireless Connection आगया यानि कि इसमें जो हमारे पास Laser Light जो है उसको इसको इसमाल किया गया ताकि उसके जरीए जो आपकी Mouse की जो है उस पे Direction है उसको Control किया जा सके तो मैं पिछली स्लाइड पे जो है आपको लेके चलता हूँ Structure of Mouse क्या है तो पहले मैंने आपको Mouse की Definition बताई Mouse को जो है वो बताया कि किस मैथड से जो है वो हम connect कर सकते है अपने computer के साथ और अब हम discuss करेंगे Structure of Mouse क्या है Structure क्या है student कि Mouse यह consist करता है तीन बतन क्यों यानकि एक left button एक right button और एक wheel button अब इसमें सबसे पहला जो है वो left button है अब left और right button से क्या करते है जैसे अभी मैंने आपको पहले discuss किया कि different objects को select करने के लिए files को open करने के लिए किसी text को select करने के लिए हम इसका इस्तिमाल करते है जो कि wheel button है अब यह जो wheel button है यह scroll wheel भी कहते है इसका मतलब है जो last document होते है अब for example आपने MS Word की file में कोई document open किया हूँ पांच pages का है तो आप उसको up down direction में करना चाहते है तो वो scroll जो हो wheel उसके जरीए आप लोग कर सकते है जैसे कि इस mouse में दिखाया गया है कि mouse wire है यह वाली जिसके जो आपके computer के साहा लगी right button है यह वाला और यह left button है यह वाला उसके बाद scroll लोग यह mid में होता है यह वाला देखें यह scroll button और इसको scroll wheel भी कहते हैं जी उसके बाद हम next अपनी जो है वो slide के दरफ चलते हैं जो के हमारे पास है track ball जैसे कि आपको यह picture में देखते हो समझ आगे होगी कि यह बिल्कुल दिखने में mouse है बट यह mouse नहीं है बट इसमें क्या है कि यह alternative of mouse हम कह सकते हैं ठीक है जी तो इसमें होगा क्या देखें इसके top पे आपको एक red color के यहां पे ball नज़र आएगी यह वाली अब यह देखें हम simple कहेंगे कि एक ऐसी device है जिसके top पे ball होती है अब यह जो ball है यह move कैसे करेगी तो students user जो होता है यह अपने thumb के साथ अपनी finger के साथ इसको move करता है तो जैसे जैसे यह finger उसकी up direction में down direction में left और right move करेगी वैसे वैसे जो cursor होगा यानि कि जो pointer होगा स्क्रीन पे वो भी उसी direction में move करेगा तो अब हम यह भी कह सकते हैं कि यह जो track ball है ना इसका जो है वो फाइदा क्या है इसका फाइदा यह है कि यह एक तो कम जगा गेरता है दूसरी बात यह है कि इसकी जो body होती है यानि कि यह जो ball के नीचे यह सारी यह जो है वो यह खुद move नहीं करती यह as it एक जगा पे static रहता है इसको उपर just ball को अपनी finger के साथ move किया जाता है यानि कि यह कम space जो है वो occupy करता है और दूसरी बात इसकी जो body होती है वो यह move नहीं करती यहाँ मैंने mention किया हुआ है कि to move the pointer you rotate the ball with your thumb your fingers और palm of your hand उसके बाद it does not require much space to use इसके लिए जो है वो ज्यादा required जो है वो space जरूरत नहीं होती इसको बहस्दानी हम जो इसके इसमाल कर सकते हैं तो यह major difference है mouse and trackball के अंदर next हमारे पास है pointing devices कौन कौन से है based on touching जो touching का surface यह पने ता क्साथ सक्रीन हमने एकसर यह नाम सोना होगा आप लोगोंने touch screen, mobile होगे touch screen laptop सागे touch screen, oven touch screen, washing machine इसमें हमारे पास जो आपने याद रखना है अपने बुक पे मेंशन कर लेना है कि जो टच, टचिंग और सर्फिस बेस्ट जो हमारे पास जो पॉंटिंग डिवाइस हैं वो कौन कौन सी है सूरी यहां प्र तेज़र आगे यह टोच पैट आपको पहले में पिक्चर में दिखाई करता हूं यह और यह लैपटॉप जो आपको जह वो दिखाई को यहां पर इसकी बॉटम साइड पर होता है इसको एसके सर्फिस पर अपनी फिंगर को मूफ करते हुए अपने करसर की पोजीशन को कंट्रोल करते हैं पहली बात दूसरा पॉइंट ये है कि इसके भी दो बटन होते हैं यहां पे अगर आप देखें एक लेफ्ट साइट पे है और एक राइट साइट पे है तो इसका काम भी क्या होगा डिफरेंट जैसे मैंने अब बताया जैसे माउस काम करता है यहां किसी object को किसी बटन को, menu icon को, commands बगरा को कंटरोल करने के लिए किसी text को select करने के लिए हम इन बटन का इस्तमार करते हैं जी तो यहां पे मैंने mention किया हो a small touch sensitive pad used as a pointing device on some portable computer कुछ computer जो होते हैं इन पे यह touch sensitive pad जो हो और रड़ी embed किया गया होता है उसके बास है by moving a finger or other object along the pad you can move the pointer on the display screen तो आप अपनी जो computer के screen है laptop के screen है उस पे जो mouse को की position को control कर सकते हैं वो अपनी finger के साथ यानि कि आप simple क्या करेंगे touchpad जो आपके laptop पे दिखाई दे रहा है उस पे आप अपनी finger को move करेंगे तो जैसे जैसे आपकी finger move करेंगी जिस direction में move करेंगी उसी direction में आपके mouse की जो कसर की जो position होगी वो control होगी तो student आज की हमारी जो lecture की summary है वो ये है कि हमने study किया कि सबसे पहले pointing device क्या होती है pointing device के जो है वो उसमें pointer को हम डिसकस किया फिर उसकी इस्तमालाद देखे उसके बाद हमने ये देखा कि pointing devices कितनी types की होती है उसके बाद हमने इस में से जो आज डिसकस किया वो हमारे पास है mouse उसके इलावा touchpad उसके बाद trackball ये हमारे पास तीन जो हमने types डिसकस की है इन में अगर आपको कोई भी question है ये कोई भी problem face करना पड़ती है तो आप जो है वो comment कर सकते हैं मैं उस क्योरी को इन्शालला resolve करूँगा तो आज का lecture यहां पे खत्म हो चुका है तो इन्शालला नेक्स lecture में मैं आप लोगों को जो बाकी इसकी types हैं वो with diagram और example इसी तरह आपको discuss करूँगा अपना ख्याल लखेगा अलाफेज, stay home, save lives